Hello everyone, तो कैसे हैं आप सभी। स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। और आज की वीडियो में हम क्लास थ्री का चैप्टर नंबर फोर्टीन, जिसका नाम है परी तुम आना जी, पढ़ेंगे, नए नए शब्दार्थों को जानेंगे और इसका एक्सप्लेनेशन भी करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। जॉनी ने अपनी हिंदी की किताब बंद की और फिर आंखें बंद करके बैठ गया। कुछ देर बाद उसने आंखें खोली तो हैरान रह गया। अभी अभी जिस टिन टिन टू चिड़िया के बारे में उसने किताब में पढ़ा था, वह अब उसके सामने बैठी फुदक रही थी। हूबहू वही सात रंग की चिड़िया। हूबहू का मतलब होता है बिल्कुल जैसी की तैसी। उसने हैरानी से पूछा, क्या तुम टिन टिन टू चिड़िया हो? हाँ हाँ, क्यों, यकीन नहीं आता? कहकर टिन टिन टू चिड़िया मुस्कुराने लगी। तो क्या तुम भी किताब की तरह मुझे सात रंगों के लोक में ले जाओगी जहां परियां रहती हैं? जॉनी ने जो कहानी पढ़ी थी उसे पढ़ने के बाद वह आंखें बंद करके बैठा तो उसे ऐसा महसूस हो रहा था जो कहानी उसने पढ़ी थी वह सच में ही उसके सामने आ गई हो। जॉनी की बात सुनकर टिन टिन टू चिड़िया उदास हो गई, अर्थात दुखी हो गई। बोली, जॉनी, परियां तो अब वहां नहीं रहती, पर वह सात रंगों की दुनिया अब भी है, क्या तुम उसे देखना चाहोगे? वाह, क्यों नहीं, नेकी और पूछ पूछ, कहकर जॉनी उछल पड़ा। तो फिर बैठो मेरे पंखों पर, टिन टिन टू चिड़िया बोली। क्योंकि जॉनी परियों की दुनिया को देखना चाहता था, इसलिए वह राजी हो गया। उड़ते उड़ते टिन टिन टू चिड़िया जॉनी को एक ऐसे लोक में ले आई जहां सात रंगों का अजब नजारा था। उसने पूछा, प्यारी टिन टिन टू चिड़िया, यह तो तुमने बताया नहीं कि परियां कहाँ चली गईं, क्या वे अब नहीं हैं? हैं क्यों नहीं, टिन टिन टू बोली, पर अब वे ऊपर और भी ऊपर एक दूसरी ही दुनिया में चली गई हैं। पर क्यों? जॉनी ने हैरान होकर पूछा। जाना तो वे नहीं चाहती थीं, टिन टिन टू ने दुखी होकर कहा, पर यहाँ लालची लोग आने लगे थे। परेशान होकर परियों ने ये दुनिया छोड़ दी और अपने लिए एक अलग नई सतरंगी अर्थात सात रंगों की दुनिया बसा ली। टिन टिन टू ने जॉनी को बताया। कमेंट में लिखकर बताइए कि जॉनी को टिन टिन टू कौन सी दुनिया में ले गई थी। जॉनी टिन टिन टू चिड़िया के साथ इस अनोखी सतरंगी दुनिया में देर तक घूमता रहा। वीडियो कैसी लगी है आप कमेंट में लिखें और लाइक ज़रूर करें। लौटकर जॉनी ने सबको उस सतरंगी दुनिया का किस्सा सुनाया।
रात में जब जॉनी सोया तो उसे सपने में परियां दिखाई दी। जॉनी ने शिकायत करते हुए कहा, मैंने आपको सतरंगी दुनिया देख ली, पर आप उसे छोड़कर क्यों चली गई? आप कमेंट में लिखकर बताएं कि किस किस ने सपने में परियां देखी हैं। परियों ने हंसकर कहा, सारे बच्चे तुम्हारी ही तरह होते जॉनी, तो हमें अपनी सतरंगी दुनिया को छोड़ने की ज़रूरत क्यों पड़ती? खैर, अब तुमने तो हमारी सुंदर दुनिया देख ही ली है। जब जब तुम्हारा मिलने का मन होगा, हम सपने में तुमसे मिलने आ जाया करेंगी। सुनकर जॉनी खुश हो गया। सोते सोते भी उसके मुख पर एक बड़ी ही मीठी सी मुस्कान आ गई। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट में लिखकर ज़रूर बताएं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लें, क्योंकि हम आपके लिए ऐसे ही नन्ही मुन्नी प्यारी प्यारी कहानियाँ लाते रहते हैं। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।